नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल KALAMSTUDY में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे SSC GD का जो 11 फरवरी का आज ही एग्जाम हुआ है, प्रथम पारी का पेपर हुआ है, उस पेपर में जो महत्वपूर्ण प्रश्न आए हैं वो सभी प्रश्नों के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखें तो कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों, ये विभिन्न जो क्वेश्चन है वो अलग अलग सेंटरों से बच्चों के द्वारा पूछे गए हैं, जो पेपर आया है उसके द्वारा आंसर आपको दिए जा रहे हैं। तो ऐसे दोस्तों और सेकंड पारी का पेपर होगा, तो कल जो 12 तारीख को पेपर होगा, जब तक एग्जाम चलेगी SSC GD की, तो सभी पेपर हमारे यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध होंगे। इसलिए दोस्तों आप सभी प्रश्न जरूर पढ़कर जाएं, इनमें से कुछ क्वेश्चन रिपीट भी हो जाते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको नीचे दिए गए लाल जो सब्सक्राइब का बटन है उस पर जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो उसके पास जो घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हम जितने भी SSC GD की वीडियो डालें उसका सूचना तुरंत आपको मिल सके। तो दोस्तों क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, गांधी जी की हत्या कब हुई थी? तो गांधी जी की हत्या कब हुई थी? तो 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी राष्ट्रीय जो पिता है उनकी हत्या हो गई थी। तो उनकी हत्या किसने की थी? नाथूराम गोडसे हैं जिन्होंने उनकी हत्या की थी। तो एक क्वेश्चन दोस्तों जो आया था एग्जाम में, बाबर किस वंश का शासक है? तो बाबर किस वंश का शासक है? मुगल वंश का बाबर शासक है। अगला क्वेश्चन जो एग्जाम में आया था, कौन सी फसल है वो नकदी फसल है? तो इसके ऑप्शन क्वेश्चन तो यही आया था दोस्तों, कौन सी फसल नकदी फसल है, लेकिन जो ऑप्शन है वो बच्चे हमें बता नहीं पाए। लेकिन आपके लिए मैं बहुत सी नकदी फसलें बता रहा हूँ जिनमें से कोई आंसर होगा। तो नकदी फसलों में दोस्तों जूट है, कॉफ़ी है, कोको है, गन्ना है, केला है, संतरा है, कपास हो गई, आम हो गई, ये सभी फसलें दोस्तों नकदी फसलें हैं। दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, तो हम जैसे बच्चों से हम, हमको क्वेश्चन मिलते रहेंगे, हम अगली वीडियो तुरंत आपको एक घंटे बाद में डाल देंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमसे जुड़े रहें। अगला क्वेश्चन है, एडोल्फ हिटलर किस देश का था? तो दोस्तों जो एडोल्फ हिटलर है, जिसे तानाशाह शासक भी कहते हैं, वो किस देश का था? वो जर्मनी का था, जिसके कारण द्वितीय विश्व युद्ध भी हुआ था। तो एक क्वेश्चन जो आया था वह है लंदन, फिर रिक्त स्थान आया था, किसकी राजधानी है? तो लंदन किसकी राजधानी है? ये यूनाइटेड किंगडम यानी इंग्लैंड की राजधानी है लंदन। तो इसका राइट आंसर हो गया यूनाइटेड किंगडम। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक जरूर करें, तो सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं तक, बेरोजगारों तक हमारा वीडियो पहुंच सके, ताकि क्वेश्चन के बारे में जानकारी मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य सबसे लंबा समुद्री किनारा रखता है? मतलब सबसे लंबी समुद्री सीमा किस राज्य की है? तो वह है दोस्तों गुजरात की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? तो ऑक्सीजन की खोज, ये साइंस से क्वेश्चन आया है, तो इसकी ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? कार्ल शीले हैं जिन्होंने ऑक्सीजन की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है जो कंप्यूटर से संबंधित आया है, तो वह क्वेश्चन है दोस्तों, एक जीबी में कितने केबी होते हैं? तो एक जीबी में ये ऑप्शन में आया था, तो एक हज़ार चौबीस गुणा एक हज़ार चौबीस केबी एक जीबी में होते हैं। मतलब एक हज़ार चौबीस जो केबी है उसका तो हो गया एक एम बी, तो एक हज़ार चौबीस उसमें एक गुणा और कर देंगे तो वो हो जाएगा एक जीबी हो जाएगा। ये कंप्यूटर से संबंधित आया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस रानी का उपनाम ब्लडी मेरी था? तो किस रानी का था? तो जो मेरी प्रथम थी इंग्लैंड की रानी, उसका नाम था ब्लडी मेरी। ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है जो ज्योग्राफी से संबंधित आया है, तो वह क्वेश्चन है दोस्तों मैंग्रोव वन सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाए जाते हैं? तो मैंग्रोव वन दोस्तों पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। एक सेंटर पर प्रश्न आया था, उसमें था पश्चिम बंगाल में, तो राइट इसका आंसर होगा पश्चिम बंगाल में। यदि ये ऑप्शन में नहीं दिया हो तो हो तो होगा सिक्किम। दूसरे सेंटर पर क्वेश्चन पूछा गया तो वहां पर उसमें पश्चिम बंगाल ऑप्शन नहीं था, तो वहां पर आंसर क्या होगा? सिक्किम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानस टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो मानस टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो ये आसाम में स्थित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में आया था, वह है अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति हैं मेजर यूरी गागरिन। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया था। अगला क्वेश्चन है, नूर जहां किसकी बीवी थी? तो नूर जहां जहांगीर की बीवी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराइन का युद्ध कब हुआ? तो तराइन का युद्ध दोस्तों ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का युद्ध हुआ था, तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन है, तो इतिहास से संबंधित भी प्रश्न आ रहे हैं, तो संविधान से पॉलिटिक्स पॉलिटिकल से संबंधित भी प्रश्न आ रहे हैं। जैसे ये प्रश्न आया है, संविधान बनाने वाला प्रथम देश कौन सा है? तो संविधान बनाने वाला प्रथम देश है दोस्तों अमेरिका है, संविधान बनाने वाला प्रथम देश। अगला क्वेश्चन है, चंडीगढ़ में लोकसभा सीटें कितनी है? तो ये करंट का क्वेश्चन मान लो, चाहे नॉर्मल नॉलेज का क्वेश्चन मान लो, तो चंडीगढ़ में कितनी लोकसभा सीटें हैं? तो चंडीगढ़ में दोस्तों एक ही लोकसभा सीट है, जिसे वर्तमान सांसद है किरण खेर। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये हिस्ट्री से संबंधित आ गया। तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंट बेंटन। ये स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। एक क्वेश्चन जो अगला जो आया है वो करंट पर पहले भारत एशियन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो जो पहले भारत एशियन शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था वो नई दिल्ली में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है? तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं एच डी कुमार स्वामी, कर्नाटक के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। तो दोस्तों सभी राज्यों के आपको मुख्यमंत्री कौन है, राज्यपाल कौन है, उनका गठन कब हुआ, तो इतनी जानकारी सभी राज्यों के आपको पता होनी चाहिए। मैं इसके लिए अलग से वीडियो बना के एक दो दिन में डाल दूंगा, तो आप तक सभी जानकारी पहुंच पाएंगी। जिनका एग्जाम हो गया है वो भी आगे के एग्जाम की तैयारी करें, जिनका एग्जाम नहीं हुआ है वो हमारी वीडियो को देखें तथा आगे की एग्जाम अपने एग्जाम की कंटेस्ट तैयारी करें। अगला क्वेश्चन है, कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो ये साइंस का क्वेश्चन आ गया। तो कांच पर लिखने के लिए नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो कांच पर लिखने के लिए किसका किया जाता है? नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों सामान्य विज्ञान के ऐसे ही हमने तीन वीडियो डाल रखे हैं हमारे यूट्यूब पर चैनल पर, तो वहाँ आपको तीनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, तो वहाँ पर जाकर आप सामान्य विज्ञान के तीनों वीडियो देखें। जो जनरल साइंस के वीडियो है बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उनमें से ये क्वेश्चन आया है। तो ऐसे ही और वीडियो हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, तो वो वीडियो भी देखें। अगला क्वेश्चन है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ है? दोस्तों महावीर का जन्म हुआ था कुंडग्राम वैशाली में, तो इसका राइट आंसर हो गया कुंडग्राम वैशाली। अगला क्वेश्चन है, मानव मूत्र का पीला रंग के पिगमेंट को क्या कहते हैं? तो मानव मूत्र के जो पीले रंग का पिगमेंट होता है उसे यूरोक्रोम कहते हैं। तो ये साइंस का क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। एक क्वेश्चन जो आया था वह है लेजर का आविष्कार किसने किया था? तो लेजर का आविष्कार दोस्तों टी एच मेमा ने किया था। अगला क्वेश्चन है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो ये हिंदी का क्वेश्चन आ गया। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण है, भाषा की सबसे छोटी इकाई। अगला क्वेश्चन है, अमीय का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो सुधा होगा अमीय का पर्यायवाची शब्द। नेक्स्ट है, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं? तो ये भी हिंदी का क्वेश्चन आ गया। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को संधि कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो जो कॉफी हम पीते हैं उसका सबसे बड़ा उत्पादक देश है वह है ब्राजील, यानी ब्राजील में सबसे ज्यादा कॉफी का उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो नील नदी है विश्व की सबसे बड़ी नदी, तो दूसरी बड़ी नदी है अमेजन नदी। तो सबसे बड़ी नदी कौन सी होगी? नील नदी। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस दोस्तों सात अप्रैल को मनाया जाता है, हर वर्ष सात अप्रैल को मनाया जाता है। तो जितने भी दिवस हैं वो सभी आप जरूर याद कर लें। अगला क्वेश्चन है, यह आ गया, जैसे व्यवहार के अध्ययन को मनोविज्ञान कहते हैं, तो पादपों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो पादपों के अध्ययन को वनस्पति विज्ञान कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो गया वनस्पति विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काराकोरम राजमार्ग किन देशों को जोड़ता है? तो जो काराकोरम राजमार्ग है वह चीन और पाकिस्तान इन दो देशों के मध्य बना हुआ है, तो इन दो देशों को जोड़ता है। अगला क्वेश्चन है, सतपुड़ा और विंध्या के बीच बहने वाली नदी कौन सी है? तो सतपुड़ा और जो विंध्या है उनके बीच बहने वाली नदी है वह है नर्मदा नदी। ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन आ गया, नदियों का क्वेश्चन आ गया। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? तो ये क्वेश्चन आ गया दोस्तों, भारत में सबसे पहले किया था दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का आकलन किया था। ऐसे दोस्तों और सभी क्वेश्चनों के वीडियो जितने भी पारी में एग्जाम होंगे हम इस यूट्यूब चैनल पर डालते रहेंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, तो हमसे जुड़े रहें, तो वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, इतनी हमारी हेल्प करें तो हम आपके लिए सभी वीडियो लेकर आएंगे। अगला क्वेश्चन है, एथलीट फुट नामक रोग किसके द्वारा होता है? तो एथलीट फुट नामक रोग होता है वह दोस्तों फंगस के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है जो एग्जाम में आया था, इतने क्वेश्चन हमने आपको उपलब्ध करवा दिए। अब दोस्तों आगे की पारियों के प्रश्न भी अगले जो वीडियो आएंगे उनमें हम आपको उपलब्ध करवा देंगे। हमारा वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। यदि आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए इस प्रकार के लाल बटन को दबाएं, तो उसके पास जो घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को एक बार जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे की जो SSC GD के एग्जाम होंगे उन सभी पारियों के प्रश्न हम आपको उपलब्ध करवाते रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले पारी के।